हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी लोग? आई होप सभी अच्छे होंगे और मैं भी एकदम से ठीक हूँ। तो मैंने अपना ब्लॉग स्टार्ट कर दिया है। मेरी पूजा वगैरह हो गई है सुबह की, क्योंकि सुबह सुबह नहा के और गणेश स्थापना है, जैसे कि आप लोगों को पता होगा मेरे घर में। तो बस मैंने पूजा वगैरह हो गई और पता है पूजा वगैरह तो हो गई, ये कपड़े पड़े हैं क्योंकि मैंने धोए नहीं है, बारिश हो रही है तीन चार दिन से लगातार, तो बस कपड़े वगैरह मैं नहीं धोए, सूखे यूँ ही रख दिए। और सोचा था नहा के आज मैंने नाइटी पहन रखी है, क्योंकि ये देखिए मैंने सोचा था कि सूट पहनूंगी बाद में, और जल्दी जल्दी से नहाई, बेटे के स्कूल जाना था, इनको पेरेंट्स मीटिंग थी, और बाद में पहन लूँगी सूट, पहले काम वगैरह कर लूँगी तब। तो ये देखिए मेरे फुंसी सी हो गई है। और आज सुबह सुबह मेरे को इतनी बैड न्यूज़ मिली, सच में मेरे तो हाथ पैरों ठंडे पड़ गए और पैरों तले ज़मीन खिसक गई, ऐसा लगा मेरे को। तो क्या न्यूज़ है वो मैं बताऊंगी, आप भी सुन के हैरान हो जाओगे। तो बस मैंने सोचा था कि चलिए पूजा वगैरह तो हो गई है, ब्रेकफास्ट बना लेती हूँ मैं। और ब्रेकफास्ट बनाऊंगी, क्या बना रही हूँ आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी मैं। तो ये देखिए कितनी कंटिन्यू बारिश हो रही है, अभी थोड़ी थोड़ी हल्की हो रही है, इतनी ज़्यादा बारिश है। जो लोग न्यूज़ देखते होंगे उन लोगों को पता होगा कि दिल्ली में इतनी ज़्यादा बारिश है, उससे इतने हालत ख़राब हो रखे हैं। और इनकी दो दिन की छुट्टी है, सैटरडे संडे छुट्टी रहती है। बेटे की भी छुट्टी थी सैटरडे संडे, क्योंकि पेरेंट्स मीटिंग थी तो वो नहीं गया, नहीं तो क्या हाल होता आप लोग समझ सकते हो बारिश में। तो बस नौ दिन लगातार मेरी पूजा चलेगी, क्योंकि सुबह ही सुबह और शाम को भी पूजा। तो सुबह पहले मैं झाड़ू पोंछा करके और नहा धो लेती हूँ, पूजा कर लेती हूँ, उसके बाद में ब्रेकफास्ट वगैरह बनाती हूँ। पर ये ड्यूटी जाएंगे और बेटे भी स्कूल जाएगा तो बहुत मुश्किल हो जाएगी, फिर भी जल्दी उठा करूँगी करूँगी जल्दी जल्दी। तो ये देखिए मूली कद्दूकस करके रख ली है मैंने और पराठे बनाती हूँ। तो इधर शुरू हो गई हूँ मैं पराठे बनाना। और पता है मूली कद्दूकस करके पानी वगैरह निचोड़ के और प्याज मिर्च वगैरह सब कुछ काट के मैंने मिर्च वगैरह रख लिए थे। और मैं मिक्स इनसे करवा रही हूँ हाथ से, क्योंकि मेरे हाथ में जलन होती है काफ़ी। तो ये खा के देख रहे तो मैं इनसे पूछ रही कैसा लग रहा है। तो बस तवा रख दिया है मैंने और पराठे बना रही हूँ। और पता है मैं मतलब बहुत से लोग दो लोई अलग अलग बेल लेते हैं जब पराठे बनाते हैं, पर मैं ऐसे नहीं बनाती और मैं अच्छे से बना लेती हूँ, चाहे मूली के गोभी के किसी के भी हों। <laughs> और हमें तो रोटी सिखाई जाती है, हमारे यहाँ रोटी ज़्यादा खाते हैं तो इसलिए आते हैं अच्छे से। तो मैं बनाती हूँ पराठे और आप लोग भी आ जाइए मूली के खाने। बारिश का मौसम है, या तो पकौड़ी या पराठे हों तो बहुत अच्छे लगते हैं, पर मैं चाय से नहीं खाती, मुझे दही से पराठे बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और आप लोग देख सकते हो बाल ऐसे ही लपेटे रखती हूँ मैं। तो ये देखिए मैंने बेल के डाल दिया एक पराठा और देसी घी लगा दूँगी इसके दोनों तरफ़ से और इसी तरह से पराठे बना लूँगी। बेटा भी बैठा है, उसको भी ब्रेकफास्ट देना है तो और मैं भी खा लूँगी। और पता है क्या थी बैड न्यूज़ कि मेरे पापा का सुबह ही आज जैसे कि आप लोगों को पता है छुट्टी थी मेरे बेटे की, मैंने बताया था। और इनकी भी तो मैं लेट उठी थी और साढ़े छः बजे ही मेरी आँख खुल गई थी, पर मैं लेटी रही, पौने सात बजे उठी, पौने सात बजे ही पापा का फ़ोन आ गया, उठी नहीं मैं, सो रही थी, पापा का फ़ोन आया और मेरे पापा ने डायरेक्ट बोला कि बेटा रिंकू ने फांसी लगा ली। तो आप लोगों को पता है कि मेरे भाई का भी नाम रिंकू है छोटे वाले का और ये वाली न्यूज़ सुन के तो मैंने सोचा कि इतना बड़ा कदम मेरे भाई ने क्यों उठा लिया, क्या हुआ ऐसा, और मेरे हाथ पैर ठंडे पड़ गए, क्योंकि भाई को कुछ भी हो जाए, भाई भाई होते हैं, आप लोगों को पता होगा। जो बहन होती हैं उनको पता है कि भाई भाई होते हैं, कैसा भी सही भाई। हम बहन लोग भाई के लिए जान छिड़कती हैं। तो मेरे तो भाई बहुत ही अच्छे हैं और छोटा वाला तो बहुत छोटा था, मम्मी की डेथ हुई थी। तो मम्मी की डेथ पाँच छः साल हो गई और हमने उसकी भी शादी भी कर ली है छोटे वाले की। और तब तो दोनों भाइयों की शादी नहीं हुई थी, मेरी मम्मी की डेथ हुई थी, बड़ा वाला तो मेरे से ही छोटा है, छोटा वाला सबसे छोटा था। तेरह चौदह साल का था। तो सच में मैं दो साल भी रह के आई थी और वो इतना मतलब अब भी उसको इतना नहीं है, हमारे बच्चे पहुँच जाएँ या हमारे बच्चों के साथ इतना खेलता है, क्योंकि उसकी उन्नीस साल में बीस, उन्नीस साल में शादी हो गई, अठारह उन्नीस साल में। तो आप लोग समझ सकते हो कि इतनी समझदारी कहाँ होती है। और तो पता है क्या हुआ कि जो फांसी लगाई थी किसी बच्चे ने तो वो मेरे पड़ोस में ही हमारा भतीजा लगता है, उसने लगाई थी और उसका भी नाम रिंकू है। और किस्मत देखो कि उसकी भी मम्मी नहीं है और उसके भी मतलब मम्मी कैंसर से ही डेथ हुई थी, हमारी मम्मी की भी कैंसर से हुई थी और एक साल नहीं हुआ उसकी भी मम्मी की डेथ कैंसर से ही हो गई। पर उसके पाँच भाई हैं और वो सबसे छोटा था, चार भाइयों की शादी हो चुकी है और उसकी तो मतलब दो भाइयों की शादी, तीन भाइयों की शादी उसकी मम्मी के सामने हो गई थी। तो पर आप लोगों को ये पता होगा, हम औरत जानते हैं कि भाभी चाहे कितनी भी अच्छी हो, कैसी भी हो, पर देवर के लिए कौन आजकल कितना करता है, कोई नहीं चाहता। आ, मतलब सौ में दो दस अच्छी होंगी तो वो समझो कि सीता का रूप हैं जो अपने देवर को अच्छे से चाह रही हैं। नहीं, कोई नहीं करती है इतना, क्योंकि और उसका बच्चे का क्या था पता है, अभी बाईस तेईस साल का लड़का है वो, कि उसकी मम्मी कैंसर था तो उसकी मम्मी खाना पीना बना के देती थी, भाभी वगैरह अलग रहती थी, न्यारी हो गई थी उसकी मम्मी से भी। तो आप लोग समझ सकते हो कि कैसे रहा होगा और कुछ ना कुछ इतनी बड़ी बात हुई होगी जो लड़का ने इतना बड़ा कदम उठाया, फैसला किया अपनी जान देने का। माँ नहीं हो तो किससे वो, उसकी सिस्टर भी एक है पर उसकी शादी हो चुकी, काफ़ी साल हो गई उसकी शादी को, हमारे से पहले हुई थी। तो मेरा तो ये सुना ना कि मेरे भाई का नाम रिंकू था और मेरे तो हाथ पैर ही काँप गए और सच में मेरे भाइयों के लिए मेरी जान बसती है। और भाई चाहे कैसा भी सही, पर मेरे भाई तो बहुत अच्छे हैं, कुछ भी बोल दें, कर दें, पर भाई भाई होता है, बोलते हैं ना बहन के लिए तो हम लोगों के लिए। और मेरी मम्मी बोलती थी, मुझे वही याद है कि हम पति भी हमें दूसरा मिल जाता है, बच्चे भी हमारे हो जाते हैं, खुश हो जाती हैं फैमिली में औरतें बहुत सी जिनके पति नहीं होते हैं, होते, जाता है, पर माँ का वही भाई नहीं मिलता हमें। अगर भाई हमारा चला जाए तो वही माँ का नहीं मिलता, माँ भी दूसरी आएगी जब होगा तो वो सौतेला हो जाता है, सगा भाई नहीं मिलता। पति तो हमारा दूसरा शादी हो जाएगी तो कहीं जाएँगे तो हम बोल सकते हैं हमारा पति है ये, हमारे बच्चे हैं ये, पर भाई नहीं होता तो वो वही है ना, आप लोग समझ सकते हो। और ये देखिए मैंने मतलब नाइटी पहन के सारा मतलब किचन वगैरह भी साफ़ कर दी है और पराठे वगैरह खाए, वहाँ कुछ ना कुछ गिर जाता है। मेरे पे पता है नाइटी या साड़ी पहन के बिल्कुल भी कुछ भी काम नहीं होता है। तो मैं बस किचन वगैरह साफ़ हो गई, बर्तन वगैरह थे जो आप लोगों से बातें करते करते ही हो गए। तो देखती हूँ अगर खुल जाएगा तो तो दोपहर में कपड़े धोऊंगी, नहीं तो अभी नाइटी चेंज कर लूँगी। सारी भीग गई है मेरी नाइटी मतलब, और उसमें भी हो गई है, तो बस मैं जाऊँगी अभी। और बारिश पड़ रही है, अभी भी मैंने गेट लगा रखा है किचन का, बारिश नहीं खुल रही, बहुत ज़्यादा हालत ख़राब है बारिश से तो। और ये वीडियो थोड़ा सा मैंने लास्ट में फास्ट कर दिया है, तो किचन वगैरह तो एकदम साफ़ करके आ गई सारा कुछ मैं। और इनके निकर बलियान पड़े थे, ये नहा के गए थे तो इन्होंने नहाए थे, डाल दिए थे, तो मैंने बोला इनके धो के और फैन में ही डाल देती हूँ, क्योंकि ये नहीं खुल रही है बारिश तो कहाँ डालूँगी। और हाँ, जो भी चैनल पर न्यू आते हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना। तो मेरा बस दो ही कपड़े धोऊंगी, ज़्यादा नहीं धोऊंगी, और अपने हाथ पैर धो के अभी कपड़े चेंज करूंगी। सूट पहनूंगी मैं, मेरे से नाइटी वगैरह पहन के नहीं रहा जाता है, नहीं साड़ी पहन के तो। और मैं ज़्यादा मतलब इकलौती नाइटी है मेरे पास, यही ली थी मैंने, मेरे को अच्छी लगी थी, मैंने सोचा मैं भी लेती हूँ, तो वैसे यही ली थी, पर नाइटी पहन के मेरे से नहीं, और मेरे को अच्छी भी नहीं लगती है पहन के, ना ही तो काम होता है, नहीं अच्छी लगती है, तो इसलिए बस बाथरूम वगैरह में पानी डाल दिया है मैंने। अब चलती हूँ अपने इनको कपड़ों को सुखा दूँ और कपड़े भी चेंज कर लूँ। तो ये देखिए हो गया है। और कल मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ में, ये मंडे को वीडियो जाएगा मेरा। तो ये देखिए हो गया है सारा कुछ, सारी सफाई वगैरह हो गई, किचन वगैरह एकदम क्लियर हो गई है सब कुछ। तो बस अब।